आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello friends, हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला गया है length of latus rectum of parabola, ये अपना parabola गिवन है इज, ठीक है। चलो तो देखो इसको हम क्या करते हैं ना, पहले स्टैंडर्ड parabola में हम कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है। तो देखो इसको अगर मैं ओपन कर दूं तो ये हो जाएगा, हम देखो ए माइनस में बी और माइनस में सी, इसका अगर मैं होल स्क्वायर करता हूँ तो ये आता है a square plus b square plus c square minus में टू ए बी प्लस में टू बी सी और माइनस में कितना टू सी ए के इक्वल होता है, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंगली अगर मैं इसको ओपन करता हूँ तो देखो ये हो जाएगा मेरा कितना सिक्सटीन एक्स स्क्वायर प्लस में कितना फोर वाई स्क्वायर और प्लस में कितना ट्वेंटी फाइव और माइनस में कितना होगा, माइनस में होगा देखो फोर इंटू टू कितना एट, एट इंटू टू कितना सिक्सटीन, तो सिक्सटीन एक्स वाई हो जाएगा, ठीक है। और फिर इसके बाद देखो प्लस में two into B C, two into में टू वाई इंटू में फाइव, तो टू इंटू टू कितना फोर होगा, फोर इंटू में फाइव कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ट्वेंटी, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा ट्वेंटी वाई। और फिर देखो माइनस में टू इंटू में सी इंटू ए, तो टू इंटू में फाइव करेंगे तो टेन आएगा और टेन इंटू फोर करेंगे तो कितना आएगा फोर्टी आएगा, तो फोर्टी एक्स हो गया, ठीक है। चलो तो ये इक्वल होगा इसके, ठीक है। तो देखो ट्वेंटी टाइम्स ऑफ यहाँ पर x square plus y square minus में सिक्स एक्स माइनस में टू वाई और प्लस में कितना टेन है, ठीक है। अंदर मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं, तो देखो अंदर मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी एक्स स्क्वायर और प्लस में कितना ट्वेंटी वाई स्क्वायर माइनस में कितना ये हो जाएगा वन ट्वेंटी एक्स हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर हो जाएगा माइनस में फोर्टी वाई और प्लस में कितना हो जाएगा टू हंड्रेड हो जाएगा। और इधर है मेरा सिक्सटीन एक्स स्क्वायर प्लस में फोर वाई स्क्वायर और प्लस में ट्वेंटी फाइव माइनस में सिक्सटीन एक्स वाई प्लस में ट्वेंटी वाई, ठीक है, और माइनस में कितना फोर्टी एक्स है, ठीक है। अब देखो हम क्या करते हैं ना कि सबको इस साइड लेके आते हैं, तो सबको इस साइड लेके आएंगे तो देखो ये हो जाएगा मेरा सिक्सटीन माइनस में ट्वेंटी, ये कितना हो जाएगा माइनस में फोर हो जाएगा, ठीक है। तो माइनस में फोर एक्स स्क्वायर हो गया। और यहाँ देखो ट्वेंटी है और यहाँ पर फोर है, तो इसको लेके आएंगे तो माइनस में ट्वेंटी इधर हो जाएगा और फोर है प्लस में, ठीक है, तो फोर माइनस में ट्वेंटी ये कितना आ जाएगा माइनस में सिक्सटीन वाई स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर माइनस में सिक्सटीन एक्स वाई है, ठीक है, और प्लस में कितना यहाँ देखो प्लस में ट्वेंटी वाई है और इधर देखो माइनस में फोर्टी वाई है, इसको इधर लेके आएंगे तो प्लस में फोर्टी वाई हो जाएगा, तो ये हो जाएगा ओवरऑल सिक्सटी वाई। और देखो यहाँ पर माइनस में फोर्टी एक्स है और ये इधर आके प्लस में वन ट्वेंटी हो जाएगा, तो वन ट्वेंटी माइनस में फोर्टी ये कितना आएगा, प्लस में एट्टी एक्स हो जाएगा, ठीक है। चलो, और यहाँ देखो पच्चीस है और ये इधर कितना है, इधर आके माइनस में टू हंड्रेड हो जाएगा, तो माइनस में टू हंड्रेड और प्लस में ट्वेंटी फाइव ये हो जाएगा माइनस में one seventy five is equal to कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब चलो माइनस से मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं, तो माइनस से मल्टीप्लिकेशन करने पर ये हो जाएगा four x square sixteen y square plus में सिक्सटीन एक्स वाई, और यहाँ पर माइनस हो जाएगा तो माइनस में सिक्सटी वाई, और यहाँ हो जाएगा माइनस में एट्टी एक्स, और ये हो जाएगा प्लस में one seventy five is equal to कितना, जीरो हो गया, ठीक है। अब देखो मैं क्या करता हूँ ना, इसको टू एक्स का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ, ठीक है, और इसको मैं फोर वाई का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ, ठीक है। और देखो यहाँ पर मैं इसको लिख सकता हूँ ट्वेंटी फाइव, ये यहाँ पर ट्वेंटी फाइव था, ठीक है, इसमें एक ट्वेंटी फाइव होगा तो ट्वेंटी फाइव को मैं लिख देता हूँ प्लस में ये फाइव का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बचेगा, वन फिफ्टी बचेगा, ठीक है, तो उसको हम बाद में लिख लेंगे। तो ये देखो फाइव का स्क्वायर हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ देखो यहाँ पर सिक्सटीन एक्स वाई है, ठीक है, तो इसको हम लिख सकते हैं टू इंटू में टू एक्स और इंटू में कितना, फोर वाई, ठीक है। तो देखो दो दूनी चार चौका सोलह, सिक्सटीन एक्स वाई यही आ रहा है, ठीक है। अब देखो हम क्या करते हैं ना कि ये देखो यहाँ पर ए और बी तो डिसाइड हो चुका है, और यहाँ पर अगर मैं माइनस में सी का स्क्वायर लिखता हूँ, मतलब कि ए प्लस में बी और माइनस में सी, इसका होल स्क्वायर, इसका अगर मैं फॉर्मूला देखता हूँ तो ये कितना आएगा, ये आ जाएगा मेरा a square plus b square plus c square mine plus में टू ए बी, ठीक है, और माइनस में टू बी सी और माइनस में टू सी ए के इक्वल, ठीक है। तो माइनस में टू इंटू में बी होगा, बी की वैल्यू अपनी फोर वाई है, तो हो जाएगा मेरा फोर वाई इंटू में सी की वैल्यू कितनी है अपनी यहाँ फाइव है, तो हो जाएगा फाइव, ठीक है। चलो तो ये देखो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा पंचों के बीस दूनी छियालीस, ठीक है, मतलब माइनस में फोर्टी वाई, और यहाँ पर कितना है माइनस में सिक्सटी वाई है, ठीक है, तो यहाँ पर माइनस ट्वेंटी वाई बचेगा, ठीक है, उसको इस साइड लिख लेंगे, चलो इस साइड लिख लेते हैं। तो यहाँ से देखो इस साइड अगर मैं भेज दूंगा तो वन फिफ्टी बचा था, क्योंकि यहाँ पर ट्वेंटी फाइव हो गया था। इस वन सेवेंटी फाइव को मैं लिख सकता हूँ ट्वेंटी फाइव और प्लस में कितना वन फिफ्टी लिख सकता हूँ, तो ये ट्वेंटी फाइव इधर ले लिया गया है, तो ये बचा क्या वन फिफ्टी बचा है, इसको मैं इधर लेके आऊँगा तो माइनस में वन फिफ्टी हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से देखो यहाँ पर माइनस में सिक्सटी वाई है, ठीक है, तो इसको हम लिख सकते हैं माइनस में कितना फोर्टी वाई और माइनस में कितना ट्वेंटी वाई लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से देखो ये वैल्यू है कितनी माइनस में फोर्टी वाई, अब ये बचा है जो इसको मैं इस साइड लेके आऊँगा तो प्लस में ट्वेंटी वाई हो जाएगा, ठीक है। चलो अब माइन ये हो जाएगा माइनस टू बी सी हो चुका है, माइनस में टू सी ए करते हैं, सी की वैल्यू कितनी है फाइव है और ए की वैल्यू कितनी है टू एक्स है, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा पंद्रह दस दूनी बीस एक्स, ठीक है, माइनस में ट्वेंटी एक्स, और यहाँ पर कितना है माइनस में एट्टी एक्स है, ठीक है। तो माइनस में एट्टी एक्स को हम लिख सकते हैं, देखो माइनस में एट्टी एक्स को हम लिख सकते हैं, यहाँ पर ट्वेंटी एक्स है माइनस में, तो माइनस में ट्वेंटी एक्स और माइनस में कितना? सिक्सटी एक्स लिख सकते हैं ना आराम से। तो इस सिक्सटी एक्स को माइनस एक्स को इधर भेजेंगे तो प्लस में सिक्सटी एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो प्लस में सिक्सटी एक्स इधर हो गया और इधर हो गया मेरा कितना, ये ए प्लस बी माइनस में सी का होल स्क्वायर बन चुका है, ठीक है। चलो तो देखो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो देखो इसको हम आगे लिख सकते हैं कि ये टू एक्स और प्लस में कितना फोर वाई और माइनस में कितना फाइव, इसका क्या है, होल स्क्वायर है, ठीक है। चलो तो इसका होल स्क्वायर कितना हो जाएगा, इसके इक्वल होगा, तो यह है मेरा सिक्सटी एक्स और प्लस में कितना ट्वेंटी वाई और माइनस में कितना वन फिफ्टी है, ठीक है। तो यहाँ से देख लेते हैं कि कॉमन क्या आता है। देखो इन सभी में से अगर मैं फाइव कॉमन कर लेता हूँ, ठीक है, तो फाइव कॉमन करूँगा तो कितना आएगा, यहाँ पर देखो कितना आ जाएगा, सिक्सटी डिवाइडेड बाई फाइव करूँगा तो ये आता है ट्वेल्व आता है, तो हो जाएगा मेरा ट्वेल्व एक्स और प्लस में यहाँ पर हो जाएगा फोर वाई और यहाँ पर हो जाएगा मेरा थर्टी माइनस में, ठीक है। चलो तो देखो यहाँ पर अभी भी टू क्या है, कॉमन हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ से हो जाएगा टू कॉमन हो जाएगा, तो ये फाइव इंटू टू कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर बचेगा कितना, सिक्स एक्स बचेगा और प्लस में यहाँ पर बचेगा टू वाई और यहाँ पर देखो माइनस में फिफ्टीन बचेगा, ठीक है। और यहाँ पर हो गया अपना टू एक्स प्लस में कितना फोर वाई माइनस में फाइव और इसका क्या है, होल स्क्वायर है, ठीक है। तो ये देखो parabola बन गया ना एक तरह से, ठीक है। तो इस parabola ये देखो एक तरह से देखा जाए तो ये y square is equal to ten x इस टाइप का हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो यहाँ पर y की जगह एक दूसरी लाइन है, यहाँ पर अपनी दूसरी लाइन है, ठीक है। तो एक्सिस ऑफ parabola दूसरी दूसरी हो जाएगी, ठीक है। चलो तो यहाँ से हमारा जो latusrectum आता है वो ये वैल्यू होती है ये कांस्टेंट की, तो latusrectum यहाँ पर कितनी होगी, टेन होगी, ठीक है। तो हमारा लेंथ ऑफ latusrectum वो कितना हो जाएगा, टेन। तो ये हमारा आंसर। तो होप आपको समझ में आएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।